दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल study kutir में। मेरा नाम है पीयूष और आज दोस्तों अगर मैं बात करूं तो हम लोग देखने वाले हैं Brick Test ईट परीक्षण के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। अगर मैं बात करूं दोस्तों दो हज़ार चौदह में साइको में जो क्वेश्चंस आए हुए हैं वो मैं करा रहा हूं दोस्तों। अगर मैं बात करूं तो इससे पहले भी मैंने ईट परीक्षण में बता चुका हूं कैसे उसको जल्दी से सॉल्व करते हैं, कैसे क्वेश्चंस की मैं बात करूं दोस्तों Brick Test में कितने क्वेश्चन होते हैं, पचास क्वेश्चन होते हैं। तो ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं दोस्तों कि पचास क्वेश्चन जो दोस्तों आपको कैसे पाँच मिनट में करने होते हैं, मतलब पाँच मिनट के अंदर ही। तरीका मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। मैं यहाँ पे सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि किस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, तो यहाँ से आप ताकि आप प्रैक्टिस करोगे तो फिर आपको ये नहीं लगेगा कि एग्जाम में ये तो क्वेश्चन आते ही नहीं है, इस टाइप के आते होंगे। तो मैं इसलिए मैं करा रहा हूँ दोस्तों। मैं बता दूँ आपको किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं तो वो आप देख लो। मैंने जो बताया थे क्वेश्चन दोस्तों बिल्कुल उसी टाइप के क्वेश्चन ये भी हैं, उससे बल्कि आसान ही आपको देखने को मिलेंगे। तो आप देखना बहुत ही जल्दी से आप आंसर भी कर पाओगे। अगर जिन लोगों ने पिछले क्लासेज नहीं देखे हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं सब कुछ बहुत ही अच्छे से बताऊँगा। हर एक कॉन्सेप्ट मैं बहुत ही अच्छे से क्लियर करूँगा, क्योंकि इसमें है ही क्या दोस्तों, कॉन्सेप्ट ही तो है। अगर एक बार आप अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो फिर आप आंसर बहुत ही जल्दी और बिल्कुल सही आंसर करोगे, मतलब स्पीड के साथ विथ एक्यूरेसी के साथ आप आंसर करोगे, जो कि बहुत ही ज़रूरी है एएलपी के साइको टेस्ट की अगर मैं बात करूँ तो क्लियर करने के लिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, और मैं बता दूं दोस्तों कि इसका और भी जो सेक्शन है, अगर जैसे ही मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर Brick Test और हिडन क्यूब का मैं करा लेता हूं, उसके बाद हम लोग memory test करेंगे। मैं बताऊंगा कैसे याद रखना होता है कोई भी चीज़, जैसे कि वहाँ पे होता है ना क्वेश्चन आपका चित्र संख्या परीक्षण, जैसे चित्र होता है और संख्या होता है, या फिर ट्रैक मेमोरी होता है, तो ये सब कैसे याद रखना होता है ये सब कुछ मैं बताऊँगा। वॉच टेबल की मैं बात करूँ तो वो सब कुछ भी मैं समझाऊंगा बहुत ही अच्छे से, तो आपने उसकी भी टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है। पहले हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देख लेते हैं ताकि कॉन्फिडेंस यहाँ से हमारा ना गिरे। कॉन्फिडेंस बहुत ही ज़रूरी है। कॉन्फिडेंस अगर बना रहेगा दोस्तों तो हमारा स्पीड और एक्यूरेसी भी बना रहेगा, क्योंकि यहाँ पे मैं जो कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ यहाँ से गलती होने की तो कोई चांस ही नहीं है। ठीक है दोस्तों, इसका तरीका लोग बहुत ही बताते हैं, बहुत तरह का सॉल्व करने का, लेकिन सबसे बेहतर तरीका मैं आपको बता रहा हूँ जो आप यहाँ से देखिएगा। अगर आपकी स्पीड इंप्रूव ना हुई दोस्तों, अगर पाँच मिनट के अंदर आप क्वेश्चन का आंसर ना कर लिए ना, फिर आप बोलना। यहाँ पे कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है दोस्तों, बिल्कुल सिंपल तरीका है। एज टू एज आपने ये मानना है कि स्पर्श नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट है, एज से एज संपर्क। स्पर्श की हम बात करें, कॉन्टैक्ट की बात करें तो वो नहीं होता है, और साइड से साइड संपर्क होता है, स्पर्श होता है। स्पर्श की हम बात करें, कॉन्टैक्ट की बात करें तो साइड टू साइड हम लेते हैं कॉन्टैक्ट, और टॉप की बात करें तो टॉप से भी कॉन्टैक्ट होता है, और नीचे से हम बात करें तो नीचे से भी कॉन्टैक्ट होता है। बस यही चीज़ ध्यान रखना होता है दोस्तों। और क्रॉस सेक्शन की मैं बात करूँ तो क्रॉस सेक्शन तो आप चार पांच क्वेश्चन करोगे ना तो आपको खुद आइडिया लग जाएगा, वहाँ पे कुछ ध्यान देने वाली बात नहीं है, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस की जरूरत है। कॉन्सेप्ट जो भी है मैं चार पांच क्वेश्चन में आपको क्लियर कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप देखो, अगर हमें बताना ये होता है कि कोई भी ईंट कितने ईंटों से स्पर्श कर रही है, कांटेक्ट में है, जुड़ी हुई है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप देखो ए जो है दोस्तों, ए के ऊपर एक ईंट रखी हुई है, पहली ईंट तो ये हो गई, दूसरी ईंट ईंट जो है ये ये हो गई, तीसरी ये हो गई दोस्तों, और चौथी की मैं बात करूं तो चौथी ये हो गई, पांचवी ये हो गई। तो ए जो है दोस्तों आपका कितने ईंटों से जुड़ा हुआ है, पांच ईंटों से जुड़ा हुआ है, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। और बी की अगर हम बात करें तो बी को आप ध्यान से देखो, बी जो है दोस्तों एक तो साइड से जुड़ी हुई है, पहली ईंट ये, और ये यहाँ पे दूसरी, तीसरी और ये चौथी, इन ईंटों से भी जुड़ी हुई है। और यहाँ पे नीचे में बात करूँ तो नीचे भी एक ईंट से जुड़ी हुई है ना, एक ईंट ये हो गई दोस्तों। तो इसका जो आंसर हो गया वो कितना हो गया, बी का हो गया दोस्तों पाँच। सी की हम बात करें, सी को ध्यान से देखो तो सी दोस्तों एक तो इधर से जुड़ी हुई है, ये पहली ईंट, यहाँ पे दूसरी ईंट, यहाँ पे तीसरी ईंट, यहाँ पे चौथी ईंट और यहाँ पे पांचवी ईंट, जो कि बिल्कुल सही आंसर है इसका सी का। और डी की अगर हम बात करें तो डी को आप ध्यान से देखो दोस्तों, तो डी जो है बिल्कुल नीचे है, दिख रही है आपको बिल्कुल नीचे। तो डी को आप देखो, डी के ऊपर एक ईंट रखी हुई है, कौन सी, तो ये वाली पहली ईंट। और यहाँ पे ये क्रॉस सेक्शन आप देख लो दोस्तों, एक बार बस आंसर क्लियर हो गया कितना है यहाँ पे, डी कितना से जुड़ा हो सकता है। तो यहाँ पे देखो आप, I think four से, आपको भी लग रहा है फोर दोस्तों, तो बिल्कुल सही है। देखो आप, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, तो डी का जो आंसर हो गया वो हो गया चार। ई की अगर हम बात करें तो ई को आप ध्यान से देखो, यहाँ पे पहला हो गया ये आपका, ये दूसरा हो गया, मतलब ई जो है यहाँ पे दो ईंटों से ही तो जुड़ा हुआ है और तो किसी से बिल्कुल भी नहीं जुड़ा हुआ है। तो इसका जो आंसर हो गया दो। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा पेशेंस रखिए दोस्तों, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझाने में टाइम लग रहा है, तो थोड़ा सा धीरे धीरे हम लोग कर रहे हैं। थोड़ी देर बाद स्पीड कैसे इंप्रूव करनी है ये भी मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे ये क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे ए की अगर हम बात करें तो ए जो है यहाँ पे जुड़ा हुआ है एक सामने की ईंट से, ये पहला हो गया आपका, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, और ए इस पे रखा हुआ है किस पे, तो सी पे रखा हुआ है। तो इसका कनेक्शन कितने ईंटों से है दोस्तों, स्पर्श कितने ईंटों से, तो चार ईंटों से है, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। ए का जो है ये चार हो गया। अगर बी की हम बात करें, बी को आप ध्यान से देखो तो नीचे दोस्तों दो ईंटों पे रखा हुआ है बी, नीचे से दो ईंटों से टच हो रहा है ना, आप देखो यहाँ पे पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ठीक है दोस्तों, ये हो गया आपका चौथा, ये हो गया आपका पांचवा, ये हो गया आपका छठवां, जो कि बिल्कुल सही आंसर है इसका। बी का जो है आंसर दोस्तों कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अगर सी की हम बात कर लेते हैं तो सी को आप देखो ध्यान से, तो सी जो है दोस्तों एक तो डी से जुड़ा हुआ है, ए से भी जुड़ा हुआ है, मतलब ये पहला, ये दूसरा, इसके ऊपर ही तो ये ईंट रखी हुई है, ठीक है दोस्तों, इसके ऊपर ही तो ये ईंट रखी हुई है, और ये दोनों भी दोस्तों सी के ऊपर ही रखा हुआ है, मतलब ये तीसरा तो ये चौथा। और यहाँ पे अगर इधर से हम बात करें तो यहाँ पे साइड से हम बात करें तो आप देखो ये पांचवा ईंट है, इससे भी तो जुड़ा हुआ है, और सी इसके ऊपर रखा हुआ है, तो सी का जो आंसर हो गया दोस्तों ये हो गया छः, जो कि बिल्कुल ही आसान आंसर था इसका। डी आप देखो, डी को ध्यान से देखो दोस्तों, तो एक इससे जुड़ा हुआ है, दूसरा, तीसरा, और डी रखा हुआ है किस पे दोस्तों, तो ये सी पे रखा हुआ है। मतलब कि चौथा ईंट ये भी तो हो गया, और यहाँ पे ये पांचवा और ये छठा, और किसी से कनेक्ट हो सकता है दोस्तों? बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। तो डी का जो आंसर हो गया वो हो गया छः। और ई की अगर हम बात करें तो ई को देखो दोस्तों, ई दो ईंटों से जुड़ा हुआ है क्या? मेरे को तो दो ईंटों से लग रहा है, आप देखो अगर दो आपको भी लग रहा है तो बस आप सीख चुके हो। ई जो है दोस्तों दो, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे देखो आप, ए की अगर हम बात करें तो ए कितने ईंटों से जुड़ा हुआ है दोस्तों, तो एक नीचे रखा हुआ है, एक ऊपर रखा हुआ है, दो ये हो गया। और ये वाला क्रॉस सेक्शन अगर हम देखें तो ये आपका तीसरा हो गया, ये आपका चौथा हो गया, ये आपका पांचवा हो गया, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। तो ए जो है दोस्तों, I think ये क्वेश्चन I think मैंने करवाया था क्या, एक सेकेंड, हाँ दोस्तों ये क्वेश्चन ऑलरेडी करवा चुके हैं हम लोग, ये पहला क्वेश्चन था तो ये ऑलरेडी हम लोगों ने कर चुका है। इसको आप ट्राई कर लीजिएगा एक बार फिर से अगर आपने करना होगा तो, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे आप देखो ए की अगर मैं बात करूँ तो ए जो है दोस्तों, ये पहला, ये दूसरा, ये आपका तीसरा और यहाँ पे ये चौथा ईंट, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे चार ईंट से ही तो जुड़ा हुआ है ए आप, सॉरी एक और है यहाँ पे, ये पांचवा। यहाँ पे ए पहल एक, ये आपका पहला ईंट, एक ऊपर रखा हुआ है, एक नीचे रखा हुआ है, तीन तो ये हो गए। और सामने से अगर हम बात करें तो ये दो ईंट, मतलब ए जो है दोस्तों ये पांच ईंटों से जुड़ा हुआ है, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। बी आप देखो दोस्तों, बी की अगर हम बात करें तो बी ई से कनेक्ट है क्या? आप देखो ध्यान से, एज की जो मैं बात कर रहा था दोस्तों वो ये कर रहा था, जैसे मान लीजिए ये एज है, ये एज जो है तो एज से एज कनेक्शन हम नहीं लेते हैं। जैसे बी सी से कनेक्ट नहीं है क्योंकि यहाँ पे एज जुड़ा हुआ है, ना कि ये साइड से जुड़े हुए हैं। हमें क्या लेना होता है दोस्तों, या तो साइड से जुड़ा हो या टॉप से जुड़ा हो या फिर नीचे से जुड़ा हो, बॉटम से जुड़ा हो, ठीक है दोस्तों, ये हमें लेना होता है और कुछ भी नहीं लेना होता है। तो यहाँ पे आपने डाउट बिल्कुल भी नहीं करना है। बी की अगर हम बात करें तो ये देखिए पहला ईंट, ये दूसरा ईंट, ये जो आपका तीसरा ईंट और यहाँ पे एक नीचे से चौथा ईंट, और किसी से जुड़ा हुआ है क्या दोस्तों? बिल्कुल भी नहीं जुड़ा हुआ है। तो इसका आंसर जो हो गया दोस्तों वो क्या हो गया, बी का चार हो गया, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सी की अगर मैं बात करूँ तो सी आप देखो, सी दोस्तों बिल्कुल ही आसान है, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है, दो ईंटों से जुड़ रहा है। आपको भी लग रहा है क्या? अगर आ, आपको लग रहा है दोस्तों तो फिर आप बिल्कुल सीख चुके हो आप। डी की अगर मैं बात करूँ तो डी को देखो ध्यान से, ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। तो इसका जो हो गया दोस्तों वो हो गया तीन। अगर ई को आप देखो ध्यान से तो यहाँ पे ई भी दोस्तों दो ईंटों से ही जुड़ा हुआ है क्या? दो ईंटों से जुड़ा हुआ है क्या? आपको भी लग रहा है क्या? अगर लग रहा है तो बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों, ई जो है दो ईंटों से ही जुड़ा हुआ है। अब यहाँ पे देखते हैं ए की अगर मैं बात करूँ तो ए को आप ध्यान से देखो, ये वाला दो क्रॉस सेक्शन देखो दोस्तों, ये चारों ईंटों से जुड़ा हुआ है क्या ए, तो बिल्कुल जुड़ा हुआ है, मतलब चार ये हो गए ये वाले आपके, और यहाँ पे एक ये हो गया आपका पांचवा ईंट, और ये रखा हुआ है छठे ईंट पे, मतलब ए जो है आपका छह ईंटों से जुड़ा हुआ है। और यहाँ पे बी देखो, बी की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो बी को आप देखो, यहाँ पे पहला ईंट, यहाँ पे दूसरा ईंट, और यहाँ पे बी किस पे रखा हुआ है तो डी के ऊपर रखा हुआ है, मतलब ये तीसरा ईंट आपका, और इधर से एक ईंट आया आपका दोस्तों, ये हो गया चौथा ईंट, जो कि बिल्कुल सही आंसर है, और किसी से तो ये जुड़ ही नहीं सकता, तो यहाँ पे चार आंसर जो है बिल्कुल सही है। सी की अगर हम बात करें तो सी को आप ध्यान से देखो, ये पहला और ये दूसरा, और सी दोस्तों ये दोनों ईंटों पे रखा हुआ है, ये तीसरा और ये चौथा, मतलब सी जो है आपका ये चार ईंटों से जुड़ा हुआ है। डी को आप देखो दोस्तों ध्यान से, डी नीचे है बिल्कुल, तो डी के ऊपर कौन कौन सा ईंट रखा हुआ है अगर नीचे है तो ये पहला ईंट है, ये दूसरा ईंट है, और ये तीसरा जो साइड से टच है इसके, ठीक है दोस्तों, ये हो गया आपका तीन, और यहाँ पे दो ईंट ये भी तो रखा हुआ है, मतलब ये चौथा, ये पांचवा, जो कि बिल्कुल सही आंसर है इसका। ई की अगर मैं बात करूँ तो ई को आप ध्यान से देखो दोस्तों, ई एक ईंट के ऊपर रखा हुआ है, मतलब ये आपका पहला हो गया, ये आपका दूसरा हो गया, ये आपका तीसरा हो गया, ये आपका चौथा हो गया, जो कि बिल्कुल सही आंसर है इसका, और किसी से तो ये जुड़ा हुआ नहीं है, तो ई का जो आंसर हो गया वो हो गया चार, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, I hope आपको समझ में आया होगा कॉन्सेप्ट इसके पीछे क्या है। इसमें ज़्यादा क्वेश्चंस कराने से कोई फ़ायदा नहीं होता दोस्तों, दो से तीन क्वेश्चन में भी अगर कॉन्सेप्ट आपको समझाना होता है तो आपको समझ में आ जाता है। कॉन्सेप्ट तो एक ही है, तो कॉन्सेप्ट आपको समझाने के लिए मैंने तीन चार क्वेश्चन रखे, तरह तरह के क्वेश्चन रखे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैंने रखा, और मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कुछ करा दूंगा जिससे आपको आइडिया लग जाएगा क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं ईट परीक्षण से। ठीक है दोस्तों, I hope अगर आपको मज़ा आया होगा दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो, कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, तो आप प्रैक्टिस करना। कैसे करना दोस्तों, तो वो कंप्यूटर पे करना, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है आपका तो कंप्यूटर पे ही करना। कॉपी और पेन की मैं बात करूँ तो इससे बिल्कुल भी नहीं करना, इससे सिर्फ और सिर्फ आपका नुकसान होगा और टाइम वेस्ट होगा। ठीक है दोस्तों, तो आप कोई भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लें और वहाँ पे कंप्यूटर पे ही ट्राई करें। ठीक है दोस्तों, वहाँ पे क्या होगी, यहाँ से मैंने समझा दिया आपको, यहाँ से आपका क्या है एक्यूरेसी मेंटेन हो गया, और वो सौ परसेंट की मैं गारंटी लेता हूँ दोस्तों, एक्यूरेसी आपकी मेंटेन हो गई। अब आपने क्या करनी है, स्पीड आपने मेंटेन करनी है, तो स्पीड मेंटेन करने के लिए आपने क्या करनी है, कंप्यूटर पे प्रैक्टिस करनी है। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा अगर आज का क्लास आपको अच्छा लगा हो तो, और चैनल study kutir को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।